हेलो एवरीवन, आज हम आपके लिए सांभर वड़ा की रेसिपी लेकर आए हैं, जो कि रेस्टोरेंट से भी कई ज़्यादा अच्छा आप घर पर बना सकते हैं। और इसे बनाना बेहद ही आसान है। बहुत सारी टिप्स और ट्रिक्स के साथ ये रेसिपी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। तो चलिए इसे बनाना हम स्टार्ट करते हैं।
हम यहाँ पर लेंगे अरहर की दाल, जो सभी के घर में उपलब्ध होती है। वही अरहर की दाल से बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो हमने उसे दो से तीन पानी अच्छे से धो लिया दाल को, और उसके बाद उस पर पानी डाला और नमक डाला, और बहुत ज़्यादा कुछ नहीं डालना है आपको, बस उसे ढक्कन लगाकर आपको गैस पर रख लेना है। तो इस तरीके से हम इसे उबाल लगा लेंगे करीबन दो से तीन सीटी। और हमने कुछ सब्जियाँ ली है जो कि हम सबसे पहले कट कर लेते हैं लौकी। तो लौकी को मैं इस तरीके से छील लेती हूँ और उसका एक बारीक बारीक भी कट कर लूँगी। आप इस पर अगर और भी कुछ सब्जियाँ ऐड करना चाहते हैं तो वो ऐड कर सकते हैं, पर इतने ही सब्जी से फ्रेंड्स आपकी जो सांभर है ना बहुत अच्छी बनती है, बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा। तो इस तरीके से हमने लौकी कद्दू को बारीक बारीक कट कर लेना है। यहाँ पे मैंने बैगन, एक बैगन लिया, साथ ही मैंने भिंडी को धोकर यहाँ पे काटा है। सभी सब्जियों को अच्छे से हम धो लेंगे। यहाँ पे हमने भिंडी को पहले से ही धोया है, इस वजह से हम भिंडी ऐड नहीं कर रहे हैं पानी पे, और भिंडी को अलग ही रखेंगे। सब्जियों के पकने के बाद ही हम भिंडी ऐड करेंगे। साथ ही मैंने टमाटर को बारीक पीस लिया है। उसके बाद हमने तेल गरम किया, उस पर डाल दिया राई और उस पर डाल दिया जीरा। इन दोनों के तड़कने पर हम डाल देंगे अपना बघार का सामान, जो कि हमने लिया है लहसुन सात से आठ कलियाँ, उस पर हम डाल देंगे सूखी मिर्च। लहसुन और सूखी मिर्च से सांभर का जो स्वाद है बहुत ही दुगना बढ़ जाता है। साथ ही हमने एक प्याज लिया है, उसे भी बारीक काट कर, ये देखिए इधर हमारा कुकर भी सीटी बज चुका है और प्याज भी ब्राउन हो चुका था। तो हमने अपने सारी सब्जियाँ कढ़ाई पर डाल दी है और उसे अच्छे से हम लगातार चम्मच चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। और हम डाल देंगे इस पर नमक स्वाद के अनुसार। साथ ही हम इसमें डालेंगे हल्दी का पाउडर, क्योंकि हमने दाल पे हल्दी यूज़ नहीं किया था तो सारी सब्जियों का जो सूखा मसाला है हमें सब्जी पर ही ऐड करना है। धनिया का पाउडर मैंने यहाँ पर दो चम्मच यूज़ किया है। साथ ही इसमें हम डाल देंगे जीरे का पाउडर, भुना हुआ जीरे का पाउडर है, और वो उसके साथ हम डाल देंगे लाल मिर्च सूखी हुई। तो यहाँ पे मैं डेढ़ चम्मच लाल मिर्च का यूज़ की हूँ।
तो आप अपने अनुसार स्वाद के अनुसार आप इस पर तीखा या अगर आप कम तीखा खाते हैं तो आप वो कर सकते हैं। और अच्छे से मिक्स करके मैंने ढक दिया था उसे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो सब्जियों का पानी से ही हमारी सब्जियाँ पक चुकी है बहुत अच्छे से। हमने इस पर बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया, कम आंच पर मैंने इसे बस ढक दिया। कम आंच पे बनी हुई सब्ज़ी बहुत अच्छी स्वाद लेकर आती है। और यहाँ पे हमारी सारी सब्जियाँ बहुत अच्छे से पक चुकी है आधी। अब इसमें हम ऐड करेंगे भिंडी। भिंडी को हम पहले ऐड इसलिए नहीं किए क्योंकि इसमें लेस आती है है ना, तो बाद में ही ऐड करें तो भिंडी वो अभी पक जाएगी। टमाटर के साथ साथ मैंने यहाँ पर डाल दिया है टमाटर, जो कि मैंने दो टमाटर को मिक्सर में पीस लिया था। और ये देखिए हमारी सब्जियों कितनी अच्छी लग रही है देखने में और बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। अभी जो कि आधी ही बनी हुई है, अभी से इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। साथ ही हमने इस पर डाल दिया जो हमने दाल उबाल कर रखा था वो दाल हमने डाल दिया और इसे भी अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में। और हमारा इधर सांभर उबलने लगा है तो हमने इसमें सांभर मसाला ऐड करेंगे। कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं सांभर मसाला। तो यहाँ पे हम दो चम्मच सांभर मसाला ऐड कर रहे हैं। साथ ही हमारे सांभर को और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनाने के लिए हम इस पे डाल रहे हैं कसूरी मेथी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा यहाँ पर सांभर बन करके तैयार है। ये देखिए, आप ऐसे बनाइएगा फ्रेंड्स, आपको बहुत अच्छा लगेगा, बहुत ही अच्छी स्वाद आती है। मार्केट से, रेस्टोरेंट से कई गुना ज़्यादा आप घर पर आसानी से बना सकते हैं। तो ये देखिए हमारा यहाँ पर सांभर भी रेडी है। तो चलिए अब हम देखते हैं अपने वड़ा बनाने की तैयारी। तो देखिए मैंने रात में ही दाल को भिगो कर रख दिया था, तो बहुत अच्छे से वो भीग जाता है रात भर में। उसके बाद हम इसमें क्या करेंगे, मिक्सर में डाल देंगे अपने सारे दाल को और यहाँ पे पानी ज़रा ऐड करेंगे फ्रेंड्स, ज़्यादा गीला आपको इसका बैटर नहीं बनाना है, कुछ इस तरीके से बनाना है। तो आप देख लीजिए, ये देखिए एक स्मूथ पेस्ट टाइप का होना चाहिए आपका बैटर यहाँ पे। और हमारा सारा जो दाल है वो पिस चुका है। मैंने उस पर डाल दिया नमक और उसे हम अच्छे से फेंटेंगे। करीबन पाँच मिनट तक आपको घड़ी देखनी है और लगातार इसे अच्छे से फेंटना है, क्योंकि मेन आपका यही टिप्स है इसका फेंटना, तभी आपके जो वड़े हैं वो बहुत ही करारे बनेंगे ऊपर से और अंदर से एकदम सॉफ्ट और तेल नहीं सूखेगा आपका। आपके जो वड़े हैं ना, कभी भी तेल नहीं सूखेगा अगर आप इस प्रोसेस से बना रहे हैं। उस पर मैंने आधा चम्मच हींग ऐड किया है फ्रेंड्स, ये बहुत ज़रूरी टिप्स है आपके लिए। आप जब भी बनाएं सांभर वड़ा की वड़ा तो उस पर हींग ऐड ज़रूर करें। आपकी बड़े की स्वाद भी बढ़ जाती है और आपका जो पाचन के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है हींग। तो इस तरीके से आपको बना लेनी है और यहाँ पे मैंने दोनों हाथों पे पानी लगाने के बाद उसे एक मतलब जितना जो साइज़ आप बनाना चाहते हैं उतना आपको बैटर लेना है। और मैंने पानी की सहायता से ही आप देखिए बीच में इस तरीके से होल कर लिया। उसे भी दोनों साइड से आपको अच्छा शेप देना है ताकि जो आपका जो बड़े का सेव है दिखना भी तो अच्छा चाहिए ना दोस्तों। जो दिखता अच्छा है खाने में भी उस मन करता है उसे, है ना? तो इस तरीके से आपको बड़ा को भी सुंदर बनाना है। तो इस तरीके से आपको चिकनाहट देनी है पानी की सहायता से और इस तरीके से आपको बीच में होल करके सारे वड़े को बना लेना है। ये देखिए इस तरीके से हम आपको डाल डाल कर दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है करीबन छः वड़े को और ये देखिए बहुत अच्छे से सुनहरा हो रहा है हमारा वड़ा। इसे पलट पलट कर आपको सेकते रहना है और यहाँ पे गैस का जो फ्लेम होगा वो हाई टू मीडियम होगा, कम आँच नहीं होना चाहिए वरना जो हमारे वड़े हैं ना वो तेल पी लेते हैं और हमारा जो आज का वड़ा है बिल्कुल भी तेल नहीं पिएगा। मैं आपको लास्ट में तोड़ कर भी दिखाऊंगी। तो ये देखिए हमारा बड़ा कितना अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छी इसकी शेप भी आई है। देखा फ्रेंड्स कितना करारा आवाज़ आ रहा है और अंदर से देखिए कितनी जालीदार बनी है क्योंकि हमने उसे बहुत अच्छे से फेंटा था और हमारा यहाँ पे वड़ा जो है बिल्कुल भी तेल नहीं पिया है अंदर पे, बहुत ही ड्राई बना है, सॉफ्ट बना है अंदर से, ऊपर से करारा। और ये देखिए गर्मा गर्म सांभर के साथ आज मैं सर्व कर रही हूँ। संडे भी है, सभी की छुट्टी भी है, तो ये स्पेशल डिश बनाना तो बनता ही है। आप भी बनाइए घर पे, बच्चों को, बड़ों को, सभी को खिलाइए, सभी को बहुत पसंद आता है ये रेसिपी, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। फ्रेंड्स आज आपको हमारा ये रेसिपी कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और आप कौन-कौन से शहर से हैं ये भी बताइएगा और कमेंट तो ज़रूर करिएगा कौन से शहर से हैं, वड़ा की रेसिपी आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ताकि मैं आपके लिए और भी अच्छी अच्छी नए नए रेसिपी लेकर आती रहूँगी। तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए फ्रेंड्स। तो मिलते हैं अगले एक नए वीडियो के साथ, नए रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए। नमस्कार।